दोस्तों, ज़िंदगी में सबसे बड़ा जो दुख माना जाता है, वो किसी अपने को खोने का दर्द होता है, दुख होता है। दोस्तों, जब आपका कोई अपना, आपका कोई पार्टनर, पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, कोई भी आपका अपना अगर आपसे रूठ जाए या आपसे बिछड़ जाए, तो ज़िंदगी में जो दुख होगा ना, वो सबसे ज़्यादा आपको होगा और वो सबसे ज़्यादा दुख माना जाता है किसी अपने को खोने का दर्द। और ऐसे बहुत सारे मेरी माता बहनें और मेरे प्यारे भाई होंगे जिनके साथ ऐसा हुआ है कि जिनका कोई पार्टनर, प्रेमी प्रेमिका, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, पति पत्नी, उनको छोड़कर किसी दूसरे के पास चला गया, उनका साथी। अब वो कोई भी पार्टनर हो, प्रेमी हो, पति पत्नी हो, प्रेमिका हो, उनका पार्टनर उनसे पहले प्यार करता था, उनके अटैचमेंट था। अब उनका पार्टनर किसी दूसरे इंसान के साथ आकर्षित हो गया, उसके साथ जुड़ गया, उसके अफेयर में चला गया। अब चाहे पति हो, पत्नी हो या प्रेमी प्रेमिका कोई भी हो। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो आप सिर्फ दो जायफल के माध्यम से कैसे आप उन दो लोगों को एक दूसरे से अलग कर सकते हो, हमेशा हमेशा के लिए उन दोनों को एक दूसरे से जुदा कर सकते हो। दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा, मेरे हाथ में है जायफल, और जायफल से कैसे आप दो लोगों को घर बैठे अपने एक दूसरे से दूर करके, उनको जुदा करके एक दूसरे से हमेशा हमेशा के लिए अलग कर सकते हो। सबसे पहले इस उपाय का फ़ायदा यह है, उन दोनों के अंदर एक दूसरे के अंदर खिलाफ हो जाएंगे मन के, एक दूसरे से फिर दूर हो जाएंगे और हमेशा हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे। और जब कोई अपना किसी से दूर हो जाता है तो जब मान लीजिए उसका दूसरे से अफेयर है, वो उससे अलग हो जाएगा, तो वो सबसे पहले आपके साथ ही आकर्षित होगा। ये आपका इसमें फ़ायदा है कि उससे अलग हो जाएगा और आपके करीब आ जाएगा। दो जायफल के माध्यम से, जायफल आपको दो लेने हैं और इस तरीके से पूरा देखना है वीडियो को। पहले आपको जायफल लेने हैं। जायफल लेने के बाद दो मुट्ठी इस तरीके से दोनों जायफल अपनी इस मुट्ठी में इस तरीके से पकड़ लेना है, टाइट मुट्ठी कर लेना है। तीन बार जो मैं आपको बता रहा हूँ, सिर्फ मन के अंदर इस तरीके से बोलना है कि मैं पायल को और दिनेश को एक दूसरे से अलग करना चाहता हूँ, क्योंकि पायल मेरे से पत्नी है, मेरी पत्नी है और ये इसके अफेयर में चली गई। इस तरीके से मन में बोलना है और बोलना है कि वो उससे अलग हो जाए और मेरे करीब आ जाए। और तीन बार आपको बोलना है पायल मनुच्चाटन कुरु कुरु स्वाहा, पायल मनुच्चाटन दिनेश कुरु कुरु स्वाहा, पायल मनुच्चाटन दिनेश कुरु कुरु स्वाहा। इस तरीके से तीन बार ये बोलना है। अब इन दोनों जायफलों को आपको चूरा करना है इनका, इस तरीके से पत्थर से तोड़ पूरा टकरा चूरा कर देना इसका और इसको बाहर फेंक देना। आप बाहर इसको चलते पानी में फेंक सकते हो इतना करना है, वो दो इंसान जो एक दूसरे से अलग करना चाहते हैं वो एक दूसरे से अलग हो जाएंगे, एक दूसरे से दूर हो जाएंगे और इतना आसानी हो पाए। और इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। कभी ज़रूरत हमारी पड़े, वीडियो को कुछ जानना हो तो दिए हुए नंबर पर जानकारी प्राप्त कर सको। इसी के साथ विदा लेते हैं। नमस्कार, अस्सलाम।